तो om birla 18वीं लोकसभा के स्पीकर चुन लिए गए हैं। लोकसभा में स्पीकर के तौर पर om birla को लगातार दूसरा कार्यकाल मिला है। कल सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच सहमति नहीं बनने के बाद स्पीकर पद के लिए एनडीए की तरफ से om birla और विपक्ष की तरफ से कांग्रेस के सांसद के सुरेश ने नामांकन भरा था। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा स्पीकर के लिए om birla के नाम का प्रस्ताव रखा। लोकसभा में om birla को ध्वनि मत से स्पीकर चुन लिया गया। स्पीकर के चुनाव के बाद लोकसभा में पीएम मोदी और नेता विपक्ष राहुल गांधी ने एक दूसरे से हाथ मिलाया और इसके बाद दोनों नेता संसदीय कार्य मंत्री किरण रिजिजू के साथ om birla को स्पीकर के आसन तक लेकर गए और उन्होंने अपना आसन ग्रहण किया। om birla के आसन ग्रहण करने के बाद pmmodi rahulgandhi और रिजिजू ने उन्हें बधाई दी। तो पीएम मोदी ने om birla को बधाई देते हुए लोकसभा में उनके पिछले कार्यकाल के लिए उनकी जमकर तारीफ की। पीएम ने कहा कि हम सभी का विश्वास है कि आने वाले पांच सालों में आप हमारा मार्गदर्शन करेंगे।
जो कार्य आजादी के 70 साल में नहीं हुए, आपकी अध्यक्षता में इस सदन ने इसको करके दिखाया। आज देश अपनी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए भारत को आधुनिक बनाने की दिशा में जब हर तरह से प्रयास हो रहे हैं, मैं मानता हूं कि नया संसद भवन भी अमृतकाल के भविष्य को लिखने का काम करेगा और वो भी आपकी अध्यक्षता में।
वहीं कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी ने लोकसभा में नेता विपक्ष की जिम्मेदारी संभाल ली है। राहुल गांधी ने भी स्पीकर om birla को बधाई दी और कहा कि उन्हें उम्मीद है कि विपक्ष की आवाज को दबाया नहीं जाएगा।
It is very important that the voice of the opposition is allowed to be represented in this House. I'm confident that you will allow us to represent our voice, allow us to speak, allow us to represent the voice of the people of India. Speaker, sir, the question is not how efficiently the House is run. The question is how much of India's voice is being allowed to be heard in this House. So the idea, Speaker sir, so the idea that you can run the House efficiently by silencing the voice of the opposition is a non-democratic idea.
साथ ही अखिलेश यादव ने भी स्पीकर को बधाई देते हुए कहा और साथ ही ये उम्मीद भी जताई कि वो हर दल को बराबरी का सम्मान देंगे।
आप लोकतांत्रिक न्याय के मुख्य न्यायाधीश की तरह बैठे हैं। हम सबकी आपसे अपेक्षा है कि किसी भी जनप्रतिनिधि की आवाज़ दबाई न जाए और ना ही निष्कासन जैसी कार्रवाई दोबारा सदन की गरिमा को ठेस पहुंचाएँ। आपका अंकुश विपक्ष पे तो रहता ही है, लेकिन आपका अंकुश सत्ता पक्ष पे भी रहे।
एआईएमआईएम के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि स्पीकर छोटे दलों की भी सुनेंगे।
सर, आप इस हाउस के रिपोजिटरी है, कस्टोडियन है, मगर हकीकत यह है कि अक्सरियती जमात के पास नंबर है मगर उनके पास अक्सरियत की ताकत नहीं है। यहाँ अपोजिशन के पास अक्सरियत की आवाज़ भी है, तो इसीलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आप छोटी पार्टियों को मौका दीजिए और मुझे यकीन है कि आप सत्रहवीं लोकसभा में जिस तरह शफकत का मुज़ाहरा मुझ पर किया, हम छोटी पार्टियों पर, मैं उस समुदाय से आता हूं जो इस ऐवान में सिर्फ चार फीसद है, तो हमको आवाज़ उठाने की आवाज़ दीजिए।
lok sabha speaker om birla ने पीएम मोदी समेत सभी संसद सदस्यों का आभार व्यक्त किया। इसके बाद उन्होंने 1975 में इमरजेंसी का जिक्र करते हुए उसकी निंदा की। लोकसभा में इमरजेंसी के जिक्र पर विपक्षी दलों ने हंगामा किया और जमकर नारेबाजी भी की। स्पीकर ने इमरजेंसी के दौरान जान गंवाने वालों की याद में मौन रखने को कहा। सत्ता पक्ष के सांसदों ने मौन रखा, जबकि कांग्रेस समेत दूसरे विपक्षी दलों ने इसका विरोध किया। इसके बाद लोकसभा की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित कर दी गई। बिरला ने कहा कि उन्नीस सौ पचहत्तर में देश में तानाशाही थोपी गई और जनता को कांग्रेस की कुनीतियां झेलनी पड़ी।
इमरजेंसी अपने साथी ऐसे असामाजिक और तानाशाही की भावना से भयंकर चुनौतियों, भयंकर चुनौतियों को लेकर आई, जिसने गरीबी, दलित और वंचितों को तबाह कर दिया। इमरजेंसी के दौरान लोगों को कांग्रेस सरकार द्वारा जबरन थोपी गई अनिवार्य नसबंदी का, शहरों में अतिक्रमण हटाने के नाम पर मनमानी का और सरकार की कुनीतियों का प्रहार झेलना पड़ा। ये सदन उन सभी लोगों के प्रति संवेदना जताना चाहता है।
तो संसद में स्पीकर का चुनाव होने के बाद जमकर हंगामा हुआ। आने वाले दिनों में कैसे रहेगी संसद की पिक्चर, आज आवाज अड्डा में इसी पर करेंगे बड़ी चर्चा शाम सात बजकर सत्तावन मिनट पर।
शराब घोटाला मामले में आरोपी दिल्ली के मुख्यमंत्री की मुश्किलें अभी और बढ़ गई हैं। अब शराब घोटाला मामले में सीबीआई ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है और कोर्ट से पाँच दिन की रिमांड मांगी है। कोर्ट साढ़े चार बजे इस पर फैसला सुना सकती है। ज्यादा डिटेल्स के लिए अब सीधा चलते हैं असीम मनचंदा के पास। तो असीम, बताएँ केजरीवाल मामले में क्या अपडेट है?
शराब घोटाले में आरोपी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की मुसीबतें एक बार फिर बढ़ गई हैं। मंगलवार को दिल्ली हाईकोर्ट ने उन्हें जमानत देने से इनकार कर दिया था। उसके बाद देर रात को सीबीआई तिहाड़ जेल पहुँची, वहाँ पर उनसे पूछताछ की। आज सुबह उनको राउज एवेन्यू कोर्ट लेकर के आया गया। वहाँ पर सीबीआई ने उन्हें शराब घोटाले में गिरफ्तार कर लिया। सीबीआई ने कहा कि हमारे पास पुख्ता सबूत है, साउथ लॉबी को रिश्वत दी गई है, हम इस पूरे मामले में उनसे रिमांड चाहते हैं। सीबीआई ने कोर्ट से पाँच दिन का रिमांड देने की मांग की, जबकि अरविंद केजरीवाल ने अपना पक्ष भी वहाँ पर खुद रखा। उन्होंने कहा कि मैं निर्दोष हूँ, मनीष सिसोदिया भी निर्दोष है, आम आदमी पार्टी भी निर्दोष है और मुझे इस पूरे मामले में फंसाने की कोशिश की जा रही है। सभी पक्षों की दलील सुनने के बाद सीबीआई कोर्ट ने इस पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया। राउज एवेन्यू कोर्ट अब जल्दी ही इसके ऊपर अपना फैसला सुनाएगा।
शुक्रिया असीम इस पूरी जानकारी के लिए। चलिए अब बात करते हैं बाजार की। निफ्टी जून सीरीज एक्सपायरी से पहले बाजार फुल जोश में है। सेंसेक्स निफ्टी लगातार नए रिकॉर्ड्स बना रहे हैं। आज के बाजार में सेंसेक्स ने इंट्राडे में अठहत्तर हजार सात सौ उनसठ का और निफ्टी ने इंट्राडे में तेईस हजार आठ सौ उनासी का रिकॉर्ड स्तर छुआ, तो वहीं निफ्टी बैंक भी रिकॉर्ड ऊंचाई पर बंद हुआ। डिटेल्स लेते हैं सुमित मेहरोत्रा से। तो सुमित, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे आज बाजार की बड़ी बातें क्या रहीं?
देखिए, आज भारतीय बाजारों के लिए एक बढ़िया दिन फिर से, जबकि नए रिकॉर्ड्स बनते हुए दिखाई पड़े। निफ्टी, सेंसेक्स, निफ्टी बैंक सब में रिकॉर्ड था और आज के लिए जो तेजी का पूरा दारोमदार था वो था रिलायंस इंडस्ट्रीज पे, जहाँ पर बाजार की पूरी तेजी का आधा हिस्सा अकेला रिलायंस के दम पर ही आता हुआ दिखाई पड़ा। रिलायंस ने अपना नया ऑल टाइम हाई हिट किया, बीस साढ़े बीस लाख करोड़ की मार्केट कैप अचीव करने वाली देश की पहली कंपनी और एक बढ़िया तेजी बाजार के अंदर जारी होते हुए दिखाई पड़ी। रिलायंस में ऑयल एंड गैस की अच्छी तेजी रही। आज जो थोड़ी बहुत बाइंग थी वो सेलेक्टिव डिफेंस स्टॉक्स के अंदर आते हुए दिखाई पड़ी, बैंक्स में खरीदारी थी। इसके अलावा आज ऑयल एंड गैस के अंदर तेजी देखने को मिली, एनर्जी स्पेस में खरीदारी थी। साइमल्टेनियसली आज रियल्टी में बिकवाली देखने को मिली, साथ ही साथ एफ एम सी जी इंडेक्स में थोड़ी बहुत खरीदारी देखने को मिली। तो ऐसे मिला जुला काम था, लेकिन अदरवाइज मार्केट्स के अंदर एक बढ़िया तेजी रिलायंस के दम पर बनते हुए दिखाई पड़ी।
ओके, सुमित, ये भी जानना चाहेंगे कि इन शेयर्स में एक्शन दिखा और कहां सुस्ती रही?
तो पहले तो सबसे ज़्यादा तेजी रही टेलीकॉम स्पेस में, तो उसमें रिलायंस लीड कर रहा था। आज निफ्टी के टॉप गेनर में शुमार था नाम, करीब चार परसेंट का उछाल। भारती एयरटेल तीन परसेंट की तेजी, अल्ट्राटेक सीमेंट तीन परसेंट ऊपर, ग्रासिम करीब करीब डेढ़ परसेंट का उछाल यहां पर देखने को मिला।
गिरने वाले शेयरों में निफ्टी के अपोलो हॉस्पिटल ढाई परसेंट नीचे रहा, एम एंड एम दो परसेंट नीचे, हिंडाल्को डेढ़ परसेंट नीचे और बजाज ऑटो करीब करीब दो परसेंट बिकवाली यहाँ बनते हुए दिखाई पड़ी। मिड कैप में आज आइडिया लीड कर रहा था, साढ़े अट्ठारह के लेवल्स तक भी गया एक समय पर। बायोकॉन चार परसेंट ऊपर, जी एंटरटेनमेंट एफ एंड ओ के टॉप गेनर में शुमार, इंडस टावर चार परसेंट तेजी यहाँ पर आते हुए दिखाई पड़ी। मिड कैप में गिरने वाले शेयरों में प्रेस्टीज एस्टेट लगातार तीसरा दिन जबकि प्रेशर में, एनएमडीसी, मैक्रोटेक, ओरेकल ये कुछ ऐसे नाम जहां पर लगातार प्रेशर देखने को मिल रहा है।
शुक्रिया सुमित इस पूरे मार्केट अपडेट के लिए। वहीं बाजार में तेजी का ट्रेंड कायम है, जिसमें सीमेंट, मेटल से लेकर कई सेक्टर में अच्छी तेजी की उम्मीद है। ये कहना है गोल्डीलॉक्स प्रीमियम रिसर्च के फाउंडर और चीफ स्ट्रैटेजिस्ट गौतम शाह का। खास बातचीत में गौतम शाह ने निवेशकों के निवेश की रणनीति पर भी सलाह दी।
मेरा ये मानना है कि जो हाउसिंग और अफोर्डेबल हाउसिंग का जो थीम है, ये अभी नया इलेक्शन रिजल्ट्स के बाद एक नया ट्रेंड और मोमेंटम पकड़ी है और मुझे लग रहा है कि हाउसिंग फाइनेंस और प्रॉक्सी स्टॉक्स जो है वो काफी अच्छे करेंगे। तो अगर आप सिरामिक स्पेस में देखें, सीमेंट को देखें, I think this is a sector that we really like. और जिस तरह के ब्रेकआउट्स हमने देखा है पिछले चार पांच दिनों में, मुझे लग रहा है कि सीमेंट में अभी तेजी बनी रहेगी। मेटल्स एक मेगा ट्रेंड है। आई थिंक ये ट्रेंड शुरू हुई थी दिसंबर लास्ट ईयर, जनवरी दिस ईयर, और उसके बाद आपने देखा JSPL, JSW steel, Tata steel में कितनी अच्छी मूवमेंट है और you know सारे स्टॉक्स 20-25% ऑलरेडी बढ़ चुके हैं और ये सब बड़े-बड़े लार्ज कैप्स है और मुझे लग रहा है कि इस कंसोलिडेशन के बाद वो वापस चलना चालू हो जाएंगे। फंडामेंटल टेलविंड भी आ चुकी है, चार्ट्स तो गजब के हैं ही। रेशियो चार्ट्स अगर आप देखें versus the Nifty, I think they are at a point where the auto index was a year back. So अगला तीन से छह महीना मेरे हिसाब से मेटल्स काफी अच्छे करेंगे और यहां से भी आपको 20 से 40% की तेजी टॉप स्टॉक्स में मिलेगी।
टेलीकॉम शेयर्स में आज अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। ब्रोकर्स की टेलीकॉम पर क्या है राय, बताने के लिए एक बार फिर हमारे साथ जुड़ रहे हैं सुमित मेहरोत्रा। तो सुमित बताएं।
देखिए, आज एक बढ़िया रिपोर्ट आई थी सिटी की तरफ से और उन्होंने यहाँ पे अलग अलग स्टॉक्स के अंदर अलग अलग कवरेज आते हुए दिखाई पड़े। पहले भारती एयरटेल जहां पे बाय रेटिंग थी पंद्रह सौ बीस रुपए के टारगेट्स के लिए, इंडस टावर में बाय रेटिंग थी साढ़े चार सौ रुपए के टारगेट के लिए, वोडाफोन आइडिया में न्यूट्रल रेटिंग थी, लेकिन उन्होंने बुल केस में जो टारगेट दिया है वो करीब करीब पच्चीस रुपए के आसपास की उनकी तरफ से आते हुए दिखाई पड़े हैं। उन्होंने मल्टीपल ट्रिगर्स स्टॉक के लिए बताए हैं, जहां पे उनका कहना है कि जो दूसरी छमाही है वहां पर एक टैरिफ हाइक बड़ा ट्रिगर बन सकता है स्पेस के लिए, जो कि शुरू भी होने वाली है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि फाइव जी की मोनेटाइजेशन की रफ्तार बढ़ सकती है। एक बढ़िया केपेक्स रिवाइवल है जो कि वोडाफोन की तरफ से आते हुए दिखाई पड़ सकता है। इंडस टावर की ओर से दोबारा डिविडेंड की स्टोरीज बनते हुए दिखाई पड़ सकती हैं और एजीआर केस में भी एक अच्छी प्रोग्रेस आते हुए दिखाई पड़ेगी। तो केपेक्स की साइकिल इनके फेवर में आने से और टैरिफ हाइक की पॉसिबिलिटीज़ के मद्देनज़र शायद स्टॉक्स में एक अच्छी तेज़ी बनते हुए दिखाई पड़े, इसीलिए तमाम स्टॉक्स में खरीदारी की राय है और उसी का एक बड़ा रिएक्शन आज हमने स्टॉक्स में देखा भी।
शुक्रिया सुमित इस पूरी जानकारी के लिए। कल से जारी स्पेक्ट्रम नीलामी आज खत्म हो गई, लेकिन इस बार रिस्पांस ठंडा ही रहा। सरकार को नीलामी से 11,000 करोड़ रुपए की आय हुई है। भारती एयरटेल, रिलायंस जियो, वोडा आइडिया ने नीलामी में हिस्सा लिया। डिटेल्स लेते हैं असीम मनचंदा से। तो असीम, बताएं इस बार 5G spectrum की नीलामी कैसी रही?
दो दिन चलने के बाद स्पेक्ट्रम की नीलामी खत्म हो गई। इस नीलामी में कुल सात राउंड हुए। टेलीकॉम कंपनियों ने इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। टेलीकॉम कंपनियों ने 11,380 करोड़ रुपए का इसके अंदर स्पेक्ट्रम खरीदा। टेलीकॉम कंपनियों ने कुल 141 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम खरीदा। टेलीकॉम कंपनियां 900, 1800 और 2100 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम बैंड तक ही सीमित रही। सरकार ने इस नीलामी में करीबन छियानवे हजार करोड़ रुपए का स्पेक्ट्रम ऑफर किया था, लेकिन टेलीकॉम कंपनियों ने मात्र 11,380 करोड़ रुपए की ही बिड लगाई। जो हमें सूत्र बता रहे हैं कि सबसे ज्यादा स्पेक्ट्रम भारतीय एयरटेल ने खरीदा है। भारतीय एयरटेल ने करीबन 8,000 करोड़ से लेकर के 9,000 करोड़ रुपए तक का स्पेक्ट्रम खरीदा। दूसरे नंबर पर रिलायंस जियो रही, जिसने कि करीब करीब 1000 करोड़ रुपए तक का स्पेक्ट्रम की खरीदारी की है। और तीसरे नंबर पर वोडाफोन आइडिया का नाम, नाम आता, जिसने कि करीबन 1000 करोड़ से लेकर के 1500 करोड़ रुपए तक का स्पेक्ट्रम की खरीदारी की है। हालांकि अभी इसकी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, जल्दी ही सरकार भी इसकी आधिकारिक घोषणा करेगी और टेलीकॉम कंपनियां भी जल्दी इसकी आधिकारिक घोषणा कर देंगी।
असीम, आप हमारे साथ बने रहे। एक और खबर पर आपके पास दोबारा लौटेंगे। नया टेलीकॉम एक्ट आज से लागू हो गया है। अब आपातकाल की स्थिति में सरकार किसी भी टेलीकॉम कंपनी का नेटवर्क अपने कंट्रोल में ले सकती है। सरकार ने अभी कुछ चुनिंदा सेक्शंस को ही लागू किया है। डिटेल्स लेते हैं असीम से। तो असीम, ये भी जानना चाहेंगे कि जो टेलीकॉम एक्ट है इसमें क्या कुछ चीजों को शामिल किया गया है।
सरकार टेलीकॉम सेक्टर में बड़े बदलाव करना चाहती है। इसके लिए सरकार ने इंडियन टेलीग्राफ एक्ट 1885 को बदलने का फैसला किया था। नए टेलीकॉम एक्ट 2023 को दिसंबर में मंजूरी दे दी गई थी, लेकिन सरकार ने अभी तक इसको लागू नहीं किया था। अब सरकार ने इसको लागू करने का फैसला किया है। नया टेलीकॉम एक्ट आज से ही लागू हो जाएगा। कई सारे सेक्शन हैं जिसको कि सरकार ने नोटिफाई कर दिया। ये सेक्शन सबसे पहले लागू होंगे, बाकी पूरे एक्ट को सरकार धीरे धीरे इंप्लीमेंट करेगी। अगर मैंने सेक्शन के मुताबिक बात करूं तो अब सरकार के पास एक कंट्रोल आ जाएगा कि सरकार आपातकाल की स्थिति में या फिर राष्ट्रीय सुरक्षा की स्थिति में किसी भी टेलीकॉम कंपनी का कंट्रोल और मैनेजमेंट अपने हाथों के अंदर ले सकती है। तो एक बड़ा कंट्रोल यहां पर सरकार के हाथों में जा सकता है। इसके साथ साथ और भी कई सारे बदलाव इसमें आपको देखने को मिलेंगे। राइट ऑफ वे देने के लिए सरकार आदेश दे सकती है, कानून सरकार ने बना दिया है। आप जो स्पैम कॉल्स है या साइबर फ्रॉड है उसके लिए भी सरकार नियम बनाएगी जिससे कि इनसे आपको राहत मिलेगी। तो धीरे धीरे करके सरकार इस पूरे टेलीकॉम एक्ट को बदलेगी और इसके नए नियम जो है वो लागू करेगी, जिससे कि टेलीकॉम कंपनियों को काफी ज्यादा आसानी होगी और नए जो टेलीकॉम ग्राहक है उनको भी काफी सारी सुविधाएं मिलेंगी।
शुक्रिया असीम इन दोनों खबरों पर जानकारी देने के लिए। अब सरकार गारमेंट सेक्टर को भी टेक्सटाइल पीएलआई के अंदर लाने की तैयारी कर रही है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री कॉटन सहित सभी फैब्रिक के गारमेंट्स को पीएलआई में लाने की मांग कर रही थी। इस खबर पर ज्यादा डिटेल्स के लिए चलते हैं मेरे सहयोगी रोहन सिंह के पास। तो रोहन, ये बताएं किस तरह से टेक्सटाइल पीएलआई का दायरा बढ़ने वाला है?
जी, अभी जो फिलहाल जो टेक्सटाइल पीएलआई स्कीम है वो मुख्य रूप से मैनमेड फैब्रिक या फिर टेक्निकल टेक्सटाइल पे फोकस करती है, लेकिन एक जो बहुत बड़ा दायरा है वो है गारमेंट सेक्टर का, खासतौर पे कॉटन फैब्रिक या बाकी जो नेचुरल फैब्रिक्स होते हैं उनसे बने जो गारमेंट्स होते हैं उसको अब तक शामिल नहीं किया गया है। अब सरकार इस पूरी पॉलिसी का जो टेक्सटाइल पीएलआई है उसको रिव्यू कर रही है और उसमें गारमेंट सेक्टर को भी इंक्लूड किया जा सकता है। इंडस्ट्री काफ़ी समय से इसकी मांग कर रही थी और अब जो है इसके जो टेक्सटाइल पीएलआई 2.0 है उसकी तैयारी चल रही है। एक और जो बड़ा बदलाव है वो है जो मिनिमम थ्रेशोल्ड है जो इन्वेस्टमेंट का, उसको भी कम किया जा सकता है। सरकार का मानना है कि इससे जो बहुत सारी छोटी कंपनियां हैं उसको फ़ायदा मिल सकता है। अभी 100 करोड़ और 300 करोड़ का जो टिकट प्राइस हम कह सकते हैं इसके लिए है, लेकिन अलग-अलग सेगमेंट के हिसाब से, लेकिन अब उसको और कम करने की बात की जा रही है। इसके लिए बहुत जल्दी इंडस्ट्री के साथ कंसल्टेशन शुरू करने जा रहा है टेक्सटाइल मिनिस्ट्री और उसके बाद इस पूरी जो पॉलिसी है उसको जो है रिव्यू किया जाएगा और उसमें बदलाव किया जाएगा।
शुक्रिया रोहन इस पूरी जानकारी के लिए। तो फिलहाल वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन खबरें अभी और भी हैं, आप देखते रहिए Awaaz Samachar. ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। अब आपको कुछ और खबरें बताते हैं। पेरिस ओलंपिक में हम अपने खिलाड़ियों से ढेर सारे पदकों की उम्मीद तो कर ही रहे हैं, लेकिन इस बार वहां भारत के लिहाज से और भी कुछ खास होने जा रहा है। पहली बार किसी ओलंपिक में भारत का कंट्री हाउस बनाया जा रहा है। इसका नाम होगा India house. India house Reliance foundation की परिकल्पना है, जिसे इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के साथ मिलकर तैयार किया जा रहा है। पेरिस में बन रहे इंडिया हाउस पर रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन नीता अंबानी ने कहा कि ये ओलंपिक मूवमेंट में भारत की प्रगति का प्रतीक है।
Namaskar. India's Olympic dream now has a house. With immense joy and excitement, I'm thrilled to announce the first ever India House at the Paris Olympic Games, presented by Reliance Foundation in partnership with the Indian Olympic Association. The India House is a space where we honor our athletes, celebrate our wins, share our stories, and welcome the world to India. It's a platform to showcase the beauty, depth, and diversity of India to the world. We hope It will be a proud home away from home for the entire Indian contingent, as well as the Indian diaspora from around the world. We truly hope the India House will be one more step towards fulfilling the shared dream of 1.4 billion Indians to bring the Olympic movement to India. I wish our talented athletes all the very best for the Games. May they shine and keep the tricolor soaring high on the global stage. Jai Hind!
WikiLeaks founder Julian Assange पांच साल बाद ब्रिटेन की जेल से रिहा हो गए हैं। अमेरिका के साथ हुए समझौते के बाद असांज ब्रिटेन से ऑस्ट्रेलिया भी पहुंच गए हैं। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के निकट एक अमेरिकी कोर्ट में जासूसी का गुनाह कबूला। हालांकि इसके लिए उन्हें कोई जेल की सजा नहीं काटनी पड़ेगी, क्योंकि पहले ही असांज ने जेल में इतनी सजा काट ली है। चलिए अब आपको बताते हैं आज के कंज्यूमर अड्डा के टॉपिक के बारे में। फिजिकल एक्टिविटीज के मामले में भारतीय अनफिट है। एक रिपोर्ट के मुताबिक लगभग 50% भारतीय फिटनेस में फिसड्डी हैं। आखिर क्या है फिट रहने का सही पैमाना और रोज कितनी एक्सरसाइज है जरूरी? आज कंज्यूमर अड्डा में इसी पर करेंगे चर्चा शाम पांच बजकर सत्तावन मिनट पर। स्कूल और कॉलेजेस में ड्रेस कोड को लेकर बॉम्बे हाई कोर्ट से एक बड़ा फैसला आया है। कुछ छात्रों की अर्जी पर सुनवाई करते हुए बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा कि ड्रेस कोड को लेकर वो कोई दखल नहीं देंगे। कोर्ट ने इसे सभी के लिए एक जैसे ड्रेस कोड को सही बताया। मुंबई में एक कॉलेज ने हिजाब और बुर्का पर बैन लगा दिया था, जिसके खिलाफ कुछ छात्रों ने अर्जी दी थी और बुर्का और हिजाब पहनकर स्कूल कॉलेज जाने की इजाजत मांगी थी। तो चलिए बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप खबरों पर अपडेट रहें, CNBC Awaaz से जुड़े रहें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के जरिए। नमस्कार।